अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में अपन टॉस के रिलेटेड एक अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए। तो जैसा कि आप सभी को मालूम था कि टॉस के स्टूडेंट्स को पास कर दिए थे थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स से, मगर मैं लास्ट टाइम एक वीडियो बनाया था टॉस इज़ लॉस बोल के, मगर उसका एक ऑल्टरनेट सोल्यूशन मिल गया, उसके बारे में अपन देखेंगे। तो जैसा कि टॉस के डायरेक्टर एस वेंकटेश्वरा शर्मा क्या बोले ये बोले तो one thousand eight hundred out of thirty five thousand intermediate students के बच्चे हैं सो एमसेट एग्ज़ाम्स में एंट्रेंस लिखने वाले हैं। मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड स्टूडेंट में से वन थाउजेंड एट हंड्रेड स्टूडेंट्स है सो क्या करने वाले थे, लिखने वाले थे। मगर apart from that thousand students MPC के हैं और एट हंड्रेड स्टूडेंट्स बाईपीसी के। वो स्टूडेंट्स को क्या है, अब कुछ भी प्रॉब्लम फेस नहीं करेंगे, वो लोग डायरेक्टली एग्ज़ाम्स ले सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स सीईसी के हैं वो लोगों क्या है डिग्री में एडमिशन्स ले सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम, शर्मा बोले। फिर देन जैसा कि T S C H E chairman T Papaiah Reddy sir क्या बोले बोले तो वो लोग अभी डिसीज़न ले रहे जो ये cut off marks qualification examinations के है वो लोगों को अपीयर करने देंगे एमसेट एग्ज़ाम में। तो आप लोगों को एक टेंशन फ्री चीज़ है, आप लोग आगे फ्यूचर में भी अच्छा पढ़ सकते। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हैदराबाद के डिस्ट्रिक्ट में है सो कैंसिल कर दिया एसएससी ओपन और इंटर, और वो लोगों को डायरेक्ट पास कर दिया। मगर स्टूडेंट्स पहले वरी थे, मगर अब वरी करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों बोले तो वो लोग engineering, agriculture, medical entrance exams में थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स से एग्ज़ाम लिख सकते। और जैसा कि ये पहले स्टूडेंट्स क्या बोले बोले तो ये इनजस्टिस था मिनिमम थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स देना, और ये बिल्कुल गलत था। और क्या था बोले तो जो स्टूडेंट्स प्रोफेशनल कोर्सेस में एडमिशन्स लेना चाह रहे वो लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम थी। और ये बोले कि मधु जो कि मेरे स्टूडेंट है टॉस के और एमपीसी के, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा काम करे। और जो स्टूडेंट्स है सो M B A, B com, B S C में एडमिशन्स ले रहे थे उन लोगों को भी ये बहुत मुश्किल थी। तो फिर बाद में अब जैसे कि ये कट ऑफ मार्क्स क्या है बोले तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स दे रही थी सीट्स लेने के लिए। तो अल्टरनेट सॉल्यूशंस के साथ मेरे और एक, एक स्टूडेंट्स अब्दुल सरफराज जो है उन्होंने भी क्या करे आवाज़ उठाए और वो भी एडमिशन बीए में लेना चाह रहे थे। तो जैसा कि क्या करे थे एसएससी स्टूडेंट्स को पॉइंट आउट करके ये लोग रेगुलर स्टूडेंट्स को जो कि बिल्कुल नाइंसाफ़ी थी वो लोगों को अच्छे मार्क्स से पास कर दिया, और डिस्टेंस स्टूडेंट्स को मिनिमम मार्क्स से पास कर रहे, और इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स को भी ये लोग क्या करें forty two forty five percent marks से पास करें। तो nsui के मेंबर वेंकट बालामुरु सर, उनके लिए हैंड्स ऑफ, ये लोग स्टूडेंट्स को सपोर्ट कर रहे हैं।
वेंकट बालामुरु सर की तरफ से ही मेरे स्टूडेंट्स तक वो गए, पूरा डिटेल में बात करे सर, उन पूरे बच्चों को कलेक्ट करके ये आज अपडेट दिए। तो thank you Venkat sir, hats off. और ये डिग्री बीटेक भी इंजीनियरिंग के जो भी स्टूडेंट्स हैं वो लोग भी बहुत वरी है। अब देखना कि सुप्रीम कोर्ट का टेंथ अगस्त के दिन क्या आएगा अपडेट, उसके ऊपर है। खैर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक ही बात बोलता हूँ, जो अल्लाह चाहे वही होता, देखेंगे किस्मत में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।